Rajiv Ranjan, आपने तो अपने यहां जातिगत जनगणना कराई है, अब ये आप महिला आरक्षण में जो कोटा मांग रहे हैं और सारे के सारे घटक दल मांगने लगे, Congress पहले नहीं मांगती थी, 2010 का उनका बिल उठाइए, महिला बिल, उसमें कोई कोटा नहीं था ओबीसी का। क्या अब आपको लगता है कि आपने एक एजेंडा सेट किया है Rajiv Ranjan, जिसको Congress भी फॉलो कर रही है और सारे घटक दल फॉलो कर रहे हैं?
देखिए, सबसे पहले तो महिला बिल को लेकर भारतीय जनता पार्टी का जो खेल है अब महिलाएं भी समझने लगी हैं। जातीय ज-, पहले तो सेंसस होगा, फिर परिसीमन होगा, उसके बाद महिलाओं को इस कानून का लाभ मिलेगा। मुझे ऐसा लगता है ये सोचा, सोची समझी रणनीति का हिस्सा है। भारतीय जनता पार्टी को दरअसल महिलाओं को कुछ देना नहीं था, वो केवल एक मुद्दे की तलाश में थे। इंडिया के बनने के बाद एक बड़ा दबाव उनके ऊपर था, ताबड़तोड़ कुछ फैसले उनके दिखे, जिसमें महिला बिल का सवाल हो, विशेष सत्र का सवाल हो, जिसमें वन नेशन वन इलेक्शन का सवाल हो। दरअसल ये हेडलाइंस चुराने की कवायद है और विपक्ष को भी इसका एहसास है कि चाहे, अ, आज जिस बिल को लेकर के ये अपनी, अपने कंधे थपथपा रहे हैं, मैं तो मानता हूं कि 2006 में बिहार में देश में पहली बार नीतीश कुमार जी ने पंचायती व्यवस्था में 50% आरक्षण महिलाओं को दिया, 2007 में नगर निकायों में दिया, वहां नौकरियों में 35% वहां आरक्षण का लाभ मिला। जो शिक्षकों का जो नियोजन है उसमें महिलाओं के लिए 50% का आरक्षण हुआ। अब मुझे नहीं लगता है कि महिलाओं के आरक्षण को लेकर के भारतीय जनता पार्टी को के किसी नसीहत की जरूरत विपक्ष को है। वो हमने किया है, सफलतापूर्वक किया, नेतृत्व की एक नई पात तैयार की। अब सवाल है जाति जनगणना, तो मैं कहूंगा हमारे यहां तो इसे अब जातीय सर्वे कह करके हम करा रहे हैं, और मैं तो ये मानता हूं कि निसंदेह अगर कोई सरकार करना चाहती है तो वो करती है। आज जिस तरह के जवाब हैं राहुल गांधी जी के बयान के बाद, उसमें क्या कहा गया, तीन नब्बे में तीन, अ, उन्होंने कहा कि जो सेक्रेटरीज हैं वो ओबीसी के हैं, इनकी ओर से खंडन नहीं आया। इन्होंने कहा कि आपने कब क्या दिया। दरअसल आप पार्टी विद डिफरेंस जो अलादीन का चिराग था मोदी जी के पास, इस देश में आमूल चूल परिवर्तन ला देंगे, महिलाएं खुश हो जाएंगी, पुरुष आबाद हो जाएंगे, इस देश में सब कुछ बदल जाएगा, चतुर जो चहुमुखी जो एक बदलाव है वो दिखने लगेगा। ढाक के तीन पात हुआ कुछ नहीं, केवल बड़ी बड़ी बातें। और भाजपा के नेताओं से एक बात जरूर सीखनी चाहिए, कुछ नहीं करके अहंकार, दर्प और जो एक आत्मगौरव का एहसास है इन्हें, वो अद्भुत है। आप जिसको सुनेंगे लगेगा उन्होंने सत्तर साल में किसी ने कुछ नहीं किया, इन्होंने आया, इन, इन्होंने आकर के नौ साल में सब कुछ बदल दिया है।
ओके राजीव जी, एक छोटा सा आंकड़ा मैं आपसे भी जानना चाह रहा हूं, क्योंकि आपकी तो बिहार में सरकार है।
दरअसल कुछ भी नहीं बदला। नहीं, मैं पहले अपनी बात सुन लीजिए।
हाँ हाँ।
आपने काफी लंबा समय दिया, मैं पहले जो बात कहना चाहता हूं वो सुन लीजिए। मैं जेपी नड्डा जी का बयान भी सुन रहा था। इन्होंने क्या कहा, देश को पहला ओबीसी प्रधानमंत्री दिया, जन्म से पिछड़े नहीं है Narendra Modi जी। स्वार्थ के लिए राजनीतिक तौर पर एक बड़े वोट बैंक पर उनकी नजर थी और उनके मुख्यमंत्रित्व कार्यकाल में उन्होंने खुद को पिछड़े वर्ग में शामिल कराया। पहली बात, प्रधानमंत्री पिछड़े हैं, अति पिछड़े हैं। देश के राष्ट्रपति कल दलित थे, आज आज वो आदिवासी हैं। ये कितने गर्व के साथ ये बताते हैं। लेकिन देश की जनता अगर अपनी जाति की गणना कराने की बात कहे तो इन्हें जातिवाद दिखता है, ये समाज में बिखराव दिखता है, ये विखंडन दिखता है। ये कैसा पाखंड है? ऐसे पाखंड से आप किन लोगों को गुमराह कर पाएंगे?
ओके, अब राजीव जी मेरा आंकड़ा, मेरा सवाल,
जनता सब कुछ समझती है और इसीलिए 24 में आपकी वापसी नहीं होने जा रही है।
हाँ ओके राजीव जी, बिहार की सरकार में जो अफसर हैं, हाँ राजीव जी, बिहार की सरकार में जो अफसर हैं उसमें कितने ओबीसी हैं?
जी। और अंत में एक बात
मुझे पता है आपने तो जब जातीय जनगणना करा ली तो अपने अफसरों की में की जातियां भी आपने चेक कर ली होंगी। वहां ओबीसी का कितना प्रतिनिधित्व बिहार के एडमिनिस्ट्रेशन में है राजीव जी?
देखिए, सब हमारे यहां पर्याप्त है। जो भारतीय जनता पार्टी के काम करने के तौर तरीके हैं, मैं आंकड़े नहीं दे पाऊंगा, इसलिए नहीं दे पाऊंगा कि आंकड़े सार्वजनिक अभी ना अफसरों के करना चाहूंगा ना मैं आम लोगों के करना चाहूंगा, इसलिए कि जब आंकड़े सार्वजनिक होंगे तो सबके होंगे।
ओके ओके अनुराग भदौरिया,
पहली बात। और ये मेरा विशेषाधिकार है आपके किस सवाल का जवाब दूं, किस सवाल का जवाब नहीं दूं।
ठीक है, नहीं नहीं बिल्कुल I respect it.
अंत में राहुल गांधी जी ने क्या कहा ये सुन लीजिए।
हाँ हाँ हाँ
राहुल गांधी जी का कहना बिल्कुल साफ है, 2024 के बाद तो आप रहेंगे नहीं, 25 में आएंगे। 2011 के आंकड़े हम सार्वजनिक कर देंगे आने के बाद,
ओके <laughs> ठीक है अनुराग भदौरिया, हाँ ठीक है, अच्छा।
तो फिर आपके और हमारे बीच का जो फर्क है ओबीसी पॉलिटिक्स का, वो समझ में आ जाएगा।